झारखंड में अधिकारियों की परेशानी अब बढ़ने वाली है। अब तक कई लोगों ने पैरवी के ज़रिए अपनी मनपसंद जगहों पर ट्रांसफ़र पोस्टिंग कराई और उसके एवज में भारी रकम चुकाई। इस बात की पुष्टि आर्किटेक्ट विनोद सिंह ने की है। वहीं अब ईडी को शक है कि जेपीएससी के तर्ज पर ही JSSC में भी धांधली हुई है और इस पूरे खेल में विनोद सिंह से लेकर सत्ता के बड़े और नामचीन लोगों का हाथ हो सकता है। पहले एक एक करके मामले को समझते हैं। बीते दिनों पूर्व मुख्यमंत्री hemantsoren और उनके करीबी आर्किटेक्ट विनोद सिंह और hemantsoren के प्रेस सलाहकार रहे अभिषेक प्रसाद उर्फ पिंटू से ईडी ने अपने ऑफिस में पूछताछ की। इस दौरान पिंटू के मोबाइल फोन का डेटा जांच के लिए लिया गया। वहीं विनोद सिंह से पूछताछ के दौरान उसके पारिवारिक सदस्यों की आमदनी और संपत्ति से संबंधित सवाल पूछे गए। इस बीच hemantsoren और विनोद सिंह को आमने सामने बैठाकर ईडी ने ट्रांसफर पोस्टिंग वाले व्हाट्सएप चैट दिखाकर पूछा कि ये मैसेज किसे भेजा गया था। विनोद सिंह ने पहले कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन बाद में कबूल किया कि सभी चैट उनके ही हैं, उन्होंने ही hemantsoren को ये मैसेज भेजे थे। अब इस चैट को लेकर कई सफेदपोश अफसरों की परेशानियां बढ़ गई हैं, क्योंकि उन लोगों ने विनोद सिंह के जरिए अपने ट्रांसफर पोस्टिंग की पैरवी hemantsoren से करवाई थी। पूछताछ के बाद देर शाम ईडी ने उसे छोड़ दिया और शनिवार यानी कि आज दोबारा पूछताछ के लिए बुलाया है। हालांकि अब तक hemantsoren की ओर से कोई जवाब इस पर नहीं आया है। ये चैट भी केवल एक तरफा ही दिखाया गया है और पूछताछ भी एक तरफ की ही दिखाई जा रही है। अब तक ये साबित नहीं हो पाया है कि hemantsoren ने ये मैसेज रिसीव किया था या नहीं, मैसेज पर कुछ रिप्लाई किया था या नहीं, या फिर इस पर एक्शन लिया था या नहीं। वहीं ईडी को शक है कि जेपीएससी के तर्ज पर JSSC में भी नियुक्ति को लेकर घोटाला हुआ है। आर्किटेक्ट विनोद सिंह के घर से मिले दस्तावेज और उनके इशारे पर JSSC के अधिकारियों के ट्रांसफर को लेकर यह आशंका और बढ़ गई है। ईडी ने मामले की जांच के लिए पिछले ही सप्ताह पुलिस से JSSC द्वारा दर्ज कराई गई एफआईआर और जांच से संबंधित डॉक्यूमेंट्स मांगे हैं। बता दें कि ईडी ने अवैध खनन की जांच के दौरान 3 जनवरी को आर्किटेक्ट विनोद सिंह के घर पर छापा मारा था। छापेमारी के समय उसके घर से JSSC की ओर से आयोजित कराई गई विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं से जुड़े 100 से ज्यादा एडमिट कार्ड मिले हैं। वहीं जेपीएससी की परीक्षा से संबंधित एडमिट कार्ड भी वहां मिले थे। इसके अलावा JSSC के डिप्यूटी सेक्रेटरी रविराज शर्मा को रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी में पदस्थापित करने के लिए विनोद सिंह द्वारा किए गए पैरवी से संबंधित कागजात भी मिले हैं। ईडी की जांच में पता चला है कि विनोद सिंह की पैरवी पर ही रविराज शर्मा की पोस्टिंग हजारीबाग आरटीए में सचिव के पद पर हुई। इन सब कारणों से यह अंदाजा लगाया जा रहा है कि विनोद सिंह की JSSC में अच्छी पकड़ है।
इसके बाद ईडी ने अपने स्तर से JSSC द्वारा आयोजित परीक्षा पर नजर डाला। इसमें पाया कि 3 जुलाई 2022 को जूनियर इंजीनियर के पद पर नियुक्ति के लिए एग्जाम लिया गया था। एग्जाम के दौरान बोकारो के सेंटर पर क्वेश्चन पेपर के पैकेट की सील खुली हुई मिली। अभ्यर्थियों ने इसकी शिकायत की, पर हैरानी की बात तो यह है कि JSSC ने एफआईआर दर्ज करने की जिम्मेदारी अभ्यर्थियों पर ही डाल दिया। अभ्यर्थियों की शिकायत पर 14 जुलाई को नामकुम थाना में एफआईआर दर्ज किया गया और फिर एसआईटी का गठन किया गया। लेकिन यहाँ भी हैरानी की बात यह है कि इस मामले में एग्जाम कंडक्ट कराने वाली एजेंसी को केवल ब्लैकलिस्ट किया गया। वहीं दूसरी तरफ 28 जनवरी 2024 को JSSC की ओर से ग्रेजुएशन लेवल पर आयोजित होने वाली JSSC-CGL एग्जाम का क्वेश्चन पेपर भी लीक हो गया। इस मामले में JSSC ने प्राथमिकी दर्ज कराई। बता दें कि कई सालों के बाद ये परीक्षा आयोजित हुई थी। इस परीक्षा के लिए 2015 में ही विज्ञापन निकाला गया था। एग्जाम के डेट्स भी तय हो गए थे, मगर कोर्ट के आदेश सहित कुछ अन्य कारणों की वजह से परीक्षा को स्थगित कर दिया गया। इसके बाद जनवरी 2024 में परीक्षा आयोजित की गई, जिसमें करीब साढ़े छह लाख छात्रों ने आवेदन दिया। छात्रों की इतनी बड़ी संख्या को देखते हुए इसे दो पारी में आयोजित करने की नीति तय की गई। इससे एक स्तर की परीक्षा में दो तरह के क्वेश्चन पेपर होने की वजह से सफल उम्मीदवारों के चयन के लिए दो क्राइटेरिया बन गए। एक ही एग्जाम के दो क्राइटेरिया होने के कारण ईडी को इस पर अब संदेह है। वहीं जमीन घोटाला मामले की बात करें तो इस मामले में पूर्व राजस्व कर्मचारी भानु प्रताप प्रसाद को hemantsoren के सामने बैठाकर पूछताछ की जा रही है। कल उनकी रिमांड की अवधि समाप्त होने के बाद ईडी ने उन्हें पीएमएलए कोर्ट में पेश किया, जहां उनकी रिमांड सात दिनों के लिए बढ़ाने का आग्रह किया गया। कोर्ट ने तब रिमांड की अवधि को चार दिनों तक बढ़ाने की अनुमति दी। बता दें कि पिछले साल तेरह अप्रैल को सेना की कब्जे वाली करीब साढ़े चार एकड़ जमीन घोटाला के मामले में उन्हें गिरफ्तार किया गया था। तब से वह होटवार जेल में ही है। बीते दिनों उन्हें hemantsoren से संबंधित साढ़े आठ एकड़ जमीन घोटाला मामले में भी गिरफ्तार कर लिया गया। अब इस मामले में ईडी बड़गाई अंचल के तत्कालीन सीओ मनोज कुमार से भी पूछताछ की तैयारी कर रही है, ताकि ये साबित हो सके कि उनके कहने पर ही भानु प्रताप ने जमीन की पहले मापी कराई, फिर इस जमीन की प्लॉट वाइज डिटेल्स तैयार की। इसके जरिए ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स में हेराफेरी की गई। जानकारी के मुताबिक अब जल्द ही पूर्व सीओ मनोज कुमार को समन जारी किया जाएगा और उनसे पूछताछ भी की जाएगी। वहीं hemantsoren के दिल्ली स्थित शांति निकेतन आवास से बरामद बीएमडब्ल्यू कार के बारे में आज कांग्रेस के राज्यसभा सांसद धीरज साहू से भी ईडी पूछताछ कर रही है। उन्हें समन करके आज 10 फरवरी की तारीख दी गई थी। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़रूर से लाइक और शेयर करें। हमारे चैनल Loktantra19 को फॉलो और सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिलहाल लेते हैं अलविदा। जोहार।